हलो फ्रेंड्स में विशाखा, ग्लोबल ऑनलेन मरठी में अपले सर्वान सा स्वागता है आच्छे सेशन में अपला गॉंडवाना एरियसी चाप पीएजडी एंटरंस टेस्ट साथी रीसर्च मेत्रोलोजी चा स्टड़ी कराई सा है पहाद है अपननी 2 पर परोलोब जोटी अरसल जा हो ऐसे स्ट्रों विशाखादार गन्स टार्वाना एरियसी सेशन अपन्स टारविक चेमें आट अथे लाव्रेशि आफन दो स्टूडरियलों सटूडपर्ण घिया अक्जरस करेंग है है गोंडवाना इने सदीची जचे एक्जाम वीस तरखेला है त्यांचा साथी वेल कमिया है मनुने एक फुल कोर्स आमी कि होना लो होत जा कोर्स मदा मी तुमाला देना रच संपुर्णा ब्यास करमा वरिल शॉर्ट नोट्स जट तुमाला कमी विड़ा मदे वाद सुन्दे आणि इकड़ी दिलेला वाट्स आप नमबर लगो में मेसेच करून लगेचा स्या कोर्स ला जोईन हो शकता आणि प्रिपरेशन ला सुरुआत करू शकता आणि अपली सीज याहेती पक्की करू शकता पहला प्रिश्णा है ताइपस ओफ रिसर्च वीच अलोज द रिसर्चर तो गेन अ बेटर कंसेप्ट आण प्रोवाइट डारेक्शन इन ओडर तो इनिशेट अ मोर स्ट्रक्चर रिसर्च इट्स तर्म आज सवशोधकास एक चांगली संकल्पना मिलावन्यास अनुमती देते आणि अधिक सवशोधन सुरू करणा साथी दिशा प्रदान करते अश्चा प्रक्चर चे संशोधनास असे मंटले जाते कि मां काय मंटले जाते अश्चा में इसकाय करेंच आपले जाते कि चांगली संकल्पना मिलावन्यास अनुमती देते आणि दुसरा सवशोधन करणा साथी सुरू करणा साथी दिशा प्रदान करते बनचे आपले जाते देनार हे संशोधन करते संशोधन यान एक संकल्पना सुदने नहार हे नवी देख चांगली तो यहें संशोधनास अप्रकार कुटला है मझे हां संशोधना चे प्रकार अवर्ती प्रश्णा है आपले ओप्चन साथ fundamental research, मुलभूत संशदन, applied research, उपयोजी संशदन, exploratory research, invention संशदन, and conclusive research मेंचे निर्नायक संशदन तो या मद याचे correct answer है, first fundamental research मेंचे मुलभूत संशदन तो मुलभूत संशदन का अला, करना अपलेला एक चांगली concept देते है, और एक संशदन सुरू करने चे दिशा देते है मजे हाँ एक basic संशदन अपलेला इते देना रहे, हाँ जो research आ है, प्रश्णा मतला जो research आ है, तो अपलेला basic concept clear करना रहे basic research मनुने ना रहे ता fundamental research मिचे काय बगुया fundamental research also known as basic research and pure research does not usually generate findings that have immediate application since practical level fundamental research is driven by curiosity and the desire to expand knowledge in a specific research area this type of research makes a specific contribution to the academic body of knowledge in the research area fundamental research मिचे काय एक basic research जो curiosity किमवा अपला interest नी, desire नी expand उते knowledge मजे curiosity असेल तवा अपला लाइखादा नवी शोद लागतो तेल पाने वर का तरंगल तेचान अंतर Newton सा जो law है कि आपल खालीच का पड़ला हाँ basic research है, fundamental research आला मतला अनि pure research बाकी चात्या मदे नवी जवीन गोश्टीन चा शोद लागला ते वेगविगा प्रकारा मदे येता जाल मुड़न तेल आपने basic research मनुशक्तो तो हेग काई करता अपला ला knowledge मदे भर देता हेग fundamental research सा वाईशिष्ट आया सा आपन मनुशक्तो तापली fundamental research ची concept लिया जालिया से next question the sampling techniques under which population is divided into mutually exclusive groups and the researchers drawn sample is called नमुणा तंत्र जाचा अंतर्गत लोग संख्या परस पर विशेश गटा मदे विभागली के लिया आए आणी संशदक नमुणा काड़तो आए तो से वह अपने सांप्लिंग में सांपल निवड़ाई जासता तो आपने एका population मदुन निवड़तास तो मताचा वह वरून वेग विगड़े प्रकार पढ़ लेला है जे stratified sampling, cluster sampling, snowball sampling and quota sampling हे जे का प्रकार है तो सगले अपने sampling techniques साहे कि वह sampling technique चे प्रकार है तर आपने लेला है कि which population is divided into mutually exclusive group नमुना तंतर जेचांतर को लोग संख्या परस पर विशेश के टामादे भी भाग लेगे लिए है तर तो नमुना प्रकार कोन था आपने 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 साहे है stratified sampling, cluster sampling, snowball sampling and quota sampling तर चे रेक्ट आशर आपने साहे cluster sampling, cluster sampling मिंजे काय तर आपन बहुए what is cluster sampling? cluster sampling is a probability sampling technique where the researchers divide the population into multiple groups that is cluster for research तर अपने लेला माईते प्रोबाबिलिटी अन प्रकार रहे जे अपने लेला sampling निवर्णा साहे मदद करता है कि वाँ sampling साहे है दोन प्रकार है आणी probability sampling मतला एक प्रकार है जे अपन cluster sampling मनतो तर तचा मदे अपन काय करतो अपले samples निवर्णा साहे टेक्निक्स मदे population multiple groups मदे divide करतो, वेगवगे groups ताहर करतो जे अपन clusters असमनतो researchers then select random groups with the simple random or the systematic random sampling techniques for the data collection and data analysis तर data visualization करना साहे कि वाँ samzun घेना साहे तर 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 टेक्निक्स करना साहे जे अपन वेगवे group select करतो क्यों आप बननाऊंतो तर तर रैंडम group क्यों माँ सग्रेस एक पाटक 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 कोड़ुने एक से random sampling स्कतो अपलेला हावे ते अभ्यास करना साहे क्यों data collection से analysis करना साहे तर तर मग अपन निवड़तो तर क्लस्टर संप्लिंग मचे कायता multiple groups बनाऊं आण इन अंतर मत तर तर अपन random groups कुटले पन sample मचे निवड़ुशकतो Example, researchers want to conduct a study to judge the performance of SOFOMORS in business education across the U.S. It is impossible to conduct a research study that involves the students in every university Instead by using cluster sampling the researchers can club the universities from each city into the one cluster तर इते example काय दिलेला अपलेला की U.S. से education आहे तेचा वरती से अपलेला कि मा तेतले University मदे students अभ्यास करता है तेंचा वरती अभ्यास करेचा है महे अपलेलो शक्क्या है का तेतले सग्राश University चा स्टूड़न्स सा data गड़ो करना नाहीं मा अपन तेते cluster sampling करनार वेग भी काई University मदेले थोड़ी थोड़े students सा अभ्यास करनार अडि तेला मग अपन एककत्र क्लाप करून जो काई अपला निश्कश असेल रिजल्ट असेल प्रत्यक उनवर्सुटी मदें तो एक cluster निवड़ून तेचा तो sample मने निवड़ून जो काई निश्कश निगनार है तो अपला research conclusion असनारे कि वा research चा result असनारे आशा प्रकार है cluster sampling अपन यूज करतास तो next third question a logic which includes drawing culmination inference from a given list of certain facts is एक खादा तरक जामदे रेखाटने तिल कड़स विशिष्ट तथे दिलेला सुचिम बदून अनुमान समाविष्ट केले केले आहि तथे कशा प्रकार्च असनारे कि माते कशा प्रकार्च fact असनाराय drawing कशा प्रकार्च असनाराय logic कशा असनाराय option side deductive reasoning inductive reasoning objective reasoning and critical thinking या पे किया अचे correct answer deductive reasoning अपनले deductive reasoning समझून गया अचे अपनले correct answer कहाले ते पन बगुन की हुए deductive reasoning conclusion guaranteed इते conclusion अपनले पक्क मेता जवा deductive reasoning असनार deductive reasoning start with a certain of general rules and proceed from there to a guaranteed specific conclusion deductive reasoning moves from the general rule to the specific application तही अपनले एक लाइन में आपला answer है कि general rule पसनते specific application परेंत पोसता deductive reasoning मदे अपनले लाइन specific facts अपनले एक conclusion अपनले लाइन specific application असनार है deductive reasoning अपनले correct answer deductive reasoning इन deductive reasoning if the original assertion are true then conclusion must also be true तच्चे facts दिले लाइन तच्चे conclusions to the true असनार है facts ने में खरे असनार है मनुन इथे conclusion देखिल कसा है नारा है true है नारा है मनुन अपनले तचे correct answer जी आला होता है deductive reasoning मात आपन inductive reasoning पन बगुन गिविया पताज deductive reasoning conclusion guaranteed inductive reasoning conclusion merely likely inductive reasoning begins with observation that is specific to limited scope specific limited scope inductive reasoning and proceed to generalize conclusion that is likely but not certain in light of accumulated evidence you should say that inductive reasoning moves from specific to general तच्चा मदे का है वरतिया अपन बगितले जानरल पस पस प्रेशिपिक अप्लिकेशन मदे यता deductive reasoning आणि inductive reasoning specific to general हाँ दोन इतला फरक जरी अपनला समझला तरह आपन कुटला deductive reasoning आए और कुटला inductive reasoning आए है सहज correct answer देवू शोकतो तचनान तरह objective reasoning taking your test best shot conclusion guaranteed conclusion more likely and taking your best shot हाँ या दोनी पे के अपला लेक best shot गेचा तया वा है है reasoning आपन वापर तो objective reasoning typically begins with an incomplete set of abbreviation process to the likeiest possible explanation for the cell जे का मज़ जावार पास तजे कुटला set a cell explanation करने साथी तया साथी आपन है वापर तो objective reasoning is the kind of daily decision making that does its best with the information at hand which often is incomplete जे का ही incomplete आप आपन गोष्टी कि मजचे जाशा मजचे जाए अदले डिन्टिव आपन ना है आपन लोगान समिसतना है कि मत आटले जाए का है जाश्टी आपन झाभान थे clear होत ना है तया आपन आपन effe objective reasoning आपन एतले taking your best shot जरा आपन मनुशोक्तो ता अशा प्रकर चाहे तीन्स कंसेप्ट आपन क्लियर के लिए लए लाहता है आपन क्लियर के लिए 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 कि वह कंचर असेस्ट करतो। खततो। कि वह कंचा सहा करतो। तो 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 midре कषी मैं और Hello तो छुट्री असना रहे। ऊषू, ovkos, frequency कषी मैं जरू कि वह कंचे बनना ड्हीं। कंचे लिए क्षी शोदघ dolg ribbon मैं चंचे असना这么ड ह amis नहीं, diagnostic research बरबर frequency जीते आहे तिते आपन calculations करूँजे का correct answer असना रहे ते आपन करना रहे ते आपन experiment करना रहे जी ओल्रेडी जीते present आहे ते चावरती आपन research करना रहोथ आड़ ते चावरती आपन निधान करना रहोथ दैगनोस्टिक्स करना रहे तो मनें आपना रहे कर्रेक्ट असना रहे 3. Diagnostics research निदान सोषदन ते अपन का या आपना करेक्ट असना तर् te it refers to knowing Diagnostics मनें नेमी काया it refers to knowing about the health of client आपने health बदल महितना आपना रीसर्च आपना रहे तेसे बदल आप जाला माहित्यास ना typically diagnostic research focuses on estimating the sensitivity and specificity of individual diagnosis test प्रत्य गोष्ट जाये जब एक आदा research आपन specific गेत लेला है तेस्ट आपन research दाइग्नोस्टिक टेस्ट जासता specific statistics मद आपन अकड़े वापर तो तो यह सथे आपन वापर रिस्ट तो research साथी their predictive value and other parameters of interest में जब आपन काई काई वेगवे parameters साथ त्याला सुथा लक्ष्ट थेऊन है अपन लेड़े diagnostic कराव लक्त या diagnostics research मदे such as likelihood ratios ROC test test reality या जगोष्टिया है ते diagnostics research मदे अपन question मदे वाग इतन है frequency वाथिजे कई questions साहे त्यापन येचा मदे गेतो मदन आपला correct answer दिते 3 आलो तर diagnostics research next question हाए fifth the different conditions that prevail in a research study under which experimental and control groups are put are called जा संशोदन वो अब्यास चांतर गत प्रवयगात्मा काणी नियंत्रीत गठेवले है अशा विविद्ध परिस्थितिनना काय मनतात त्रेक गोष्ट इथिकले विए experimental research मदे अपलाला control groups परती अब्यास कराव लागतो variables जासाथ control groups परती आपन experimental research करू शक्तो मा या मदे असे विचाल लेके जे संशोदन आपन करतो मझे experimental research मदे जे संशोदन करतो ताचा मदे आपन नियंत्रीत गठ थेवले लासतात त्या नियंत्रीत थेवनाचा गठाण चा परिस्थितितिले आपन काय मनतो option side treatment investigation blueprints analysis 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 मनुशक्तो का आपन जी ते प्रयोग करतो है ती ते आपन analysis डाएक विचलेशन त्या गठाण मनुशक्तो का ना है blueprint रूपरेशा मनुशक्तो का नियंत्रीत गठ थेवले असता त्या परिस्थितिले blueprint मेंचे आपन से काय बनो ना रहो मनुशक्तो का रहा है first treatment in experiments a treatment is something the researchers administrate to experiment units मैं जी ते का unit साहे तैचा वाती administrate करना मैं जी तैचा और लक्ष देना तैचा और नियंत्रन करना से काम है या प्रोसेस लापन treatment आसा महनतो experimental research मदे control group चा परिस्थितिति ना कि मैं जो काय administration करें साहे तैचा सगया प्रोसेस लापन treatment असा मन्तो next question है the term is used in experimental research to reflect the restrain in the experimental condition हाश अब्दा प्रयोगात्मक संशदनात प्रयोगात्मक परिस्थितित सैयम दर्शोन साथी वापरला जातो तर सैयम मेंटलायन अंतर करेक्ट आंसर click वायला पढ़े experimental research मदे experimental conditions use करना शेवे क्यवा control करना शेथ सैयम दर्शोन शेथ आपले options साथ value, alternative, novelty and control सैयम दर्शोन शेथ आपले for control control प्रयोगात्मक परिस्थित सैयम दर्शोन साथी वापरला जातो आपन सैयम साथी control हाशब्द वापरतो control हाशब्द आपन वापरतो when conducting an experiment a control is an element that remains unchanged and unaffected by the other variables control जो है तो कुटले variable नी बदला जात नही experimental research मदे it is used as benchmark or a point of comparison against which other test results are measured test measure करे चासता experimental research control जासता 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 controls next question is seventh the ones that have a strong contingent effect on the relationship between and independent and dependent variables स्वतंत्र आणी अवलंबित परतंत्र चली अंचा दिल संबंद आवर तीवूर आक्रमय प्रभाव पढ़तो कशाचा किमवा त्या गोश्टी ला काय मनता त्या दोणी वारती अगदी हाट प्रभाव पढ़तो contingent effect पढ़तो दोगां चा रिलेशनशिप वार त्या गोश्टी ला किमवा त्या प्रोसेस ला काय मनता किमवा त्या वेरियेबल कशी आसता था options है dependent variable independent variable moderating variables 4 है extraneous variable that's a correct answer moderating variables अपला लक्षा थे वेसा है कि दोगान वरती जवा तीवर फेक्ट पढ़तो स्वतंतर चलाने अवलम बिच्छला वरती तेवा तो moderating variable असतो अता हा नेम का काय तो सम्जून गिवया A variable in research simply refers to the person, place, thing or the phenomenon that you are trying to measure in some way the best way to understand the difference between dependent and independent variable is that the meaning of someone, place, looking at the text of each and implies what the words tell us about the variables are the using tb variables कि आया ने रिसे को तर्टे the person, place, जोश्ट असट के आच तह तो आ त्या तो आप आच वेर्याबल अरे ने रहता है अच वेर्याबल मेद एक वेर्याबल डूँपर अच वेर्याबल है dependent variable याट independent variable है तिहा पन सञच करते है तो अ करते है आप फोर्ति काता रहा है तो 2 दोगन वर्ति यह की परिणाम करता है तो अ cumpligorति है एट, a statement about the magnitude, trend और behavior of the population under study is called अब ब्यासा नुसार लोग संखेची परिणाम, प्रवरुति की वा वरतन या बदल से विधान याला काय मंटला जाता तर हाजो प्रशना है तो हाइपोतेसिस वरत्या है हाइपोतेसिस से वेगवे प्रकारा है तर हाइपोतेसिस मंझे काय नेम का संख risen गिवे तर हाइपोतेसिस मंझे एक गोष्ट आजम करते हो कुटली ही research करता ना एक गोष्ट आजम करते हो की यذ हा परिणाम असा असावा आणे ते इन अंतर हापले हापले कं班स काडून मा थे हाइपोतेसिस करेक्ट होता किचु किच होता, ते कसो करेक्ट होता, ते कसे करेक्ट ना ही, या अपलाला कंदिशन मदे पटू उन दे आवा लगता, तो इते एक अपलाला कंदिशन दिले लेकि आप बैसन सार लोक संखेचा परिणा, प्रवरिति के वह वरतन, या बते तीसा विदान चे आहे, ते अपलाला ओप्षिस है, नल हाइपोतेसिस, शुन्य गृही तक, अल्टरनेट्व हाइपोतेसिस, वाइकल्पी गृही तक, डिस्क्रिप्टिव हाइपोतेसिस, वरिणा अत्मा गृही तक, रिलेशनल हाइपोतेसिस, मजे संबंदित गृही तक, या चा करेक्ट ना है, डि descriptive hypothesis असना रहे तो आप लेला descriptive hypothesis ता प्रकार सांगता एंडा रहे तर options में आपन ज़े hypothesis ये प्रकार बगितले ती समझोंगी या the null hypothesis, null hypothesis में ज़े काया ना रहे is a typical statistical theory which suggests that no statistical relation and significance exist in a set of given single object variables ज़े variables असना ते अच्छा वरते अपना observation करून hypothesis महांड़तास तर जहां hypothesis मदे कुटलास प्रकार सा statistical relationship नहीं है कि वाँ significance नहीं है तर ते नल hypothesis असना बिट्वेन two sets of observed data and measured phenomenon ज़े observe आपन कीटी वरेस करतो, एक single वरेस करतो कि वाँ दोन सेस मदे करतो तर तर त्या मदे अप्लास जो का result में तो ज़े अच्छा मदे कुटला ही संबंदना सेल तर ते नल hypothesis मजे शुन्य गुरुही तक असता next है in statistical hypothesis testing मजे है जे का है प्रकार है hypothesis testing से तर statistical hypothesis testing से प्रकार है तर दुसरा है प्रकार alternative hypothesis is a position that states something is happening a new theory is preferred instead of an old नवीन थेरी तिता ओपन के लिए जाते कि मां लागू के लिए जाते जुन्य चा आई वजी त्यावा तेल आपन alternative hypothesis मनतो इट इस यूजुली कंटेंस विद रीसर्च hypothesis विकॉज इस constructed form literature review on previous studies तर आपन hypothesis form करतो कसा करतो तर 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 लिट्रेचर review वरून करतो जो एक प्रकार है कि मान जो एक स्टेप आपन रीसर्च रीचर रीव्यू तैचा वरून है alternative hypothesis आपन मांतों मजे आपन अधी वासले hypothesis है तैचा पिक्षे जारा साइज फॉर्म है जे काई आपन मांगना रहा है descriptive hypothesis मदे रहता है कुटला है प्रकाच रीसर्च मदे आता है अपलेला काई संगेत है कि लोग संकेश साब परिनाम है सगड़ अपलेला लिहाई चाहिए descriptive में तै डिस्क्रिप्टिव मदे आला होता है अपलेला काई काई संकेटले descriptive hypothesis में तै काई का हो शकता size, form शकता क्यों रिस्क्रिप्टिव शकता वेरियाबल्स था मड़ो है description hypothesis है researchers often use a research question rather than descriptive hypothesis research question विचलता था पन descriptive hypothesis आबजी descriptive hypothesis are useful for testing statistical significance है काश्ट साथी यूज करता है statistical significance यूज करना साथी होता है अच्छा मदे कुटला संबंध आलाना है ते कुटला hypothesis हसता null hypothesis हसता next है a relational hypothesis is a one that suggests variables are related in some way मझे अच्छा मते दोनी variables मते काहितरी संबंध आहे मझे ते relational hypothesis है a casual hypothesis is a one that suggest that a cause and effect experimental research में ते cause and effect साब बैस करतो तो इथे अपला casual hypothesis है ते काय सच्छूस करता cause अनी effect अपलेला सांगत असता relationship exists between variables मझे ती ते काहितरी relation variables मदे असता null hypothesis मदे दोनी मदे काही संबंदन असतो और relational hypothesis मदे अगर मदे काहीतरी संबंदन असतो an example of relational hypothesis is that significant relationship exists between smoking and obesity उधारन अत्त काहित दिलेला है कि तेनी smoking आणी obesity या दोनी मदे काहीतरी relation आहे मंजे ते एक relational hypothesis आहे असा आपन मुनुशक्त है एक दाम पल तेनी अपलेला दिलेला है next question नाइन्थ which principle advocates the simuliness or the sequential use of qualitative and qualitative method of investigation ता पास नीचे गुनात्मक आणी परिणात्मक पद्द ये कासे विडिक्यों आणुक्रमिक वाप्राचे तत्वा समर्थन करते तरह वे एक तत्वा है जा मदे qualitative and quantitative दोनी methods वापर आपन करतो research मदे तत्व काया है अपलेला सांगाई जा है अपलेला मैते research मेदे दोन प्रकारा है qualitative and quantitative methods तत्या मदे दोनी चे वापर के लाजातो काही research मेदे दोनी वापर लाजाता तत्या चे तत्वा काया है कि माद कुटला चे समर्थन करते options है principle of triangulation principle of validity principle of research design principle of testing चाचनी चे तत्वा तरह एचा correct answer आए first principle of triangulation त्रीकोडा चे तत्वा त्रीकोडा चे तत्वा नहीं का काया कि अपन सम्जून की विया of course अपले लाजा क्वेस्टन विचारल था quality and quantitative method एक त्रीकोडा चे तत्वा कुटला कुटला त्रीकोडा नहीं काया है तो त्रीकोडा चे त्रीकोडा है अपने कायासनर था थार्डा जाद आए बेटा सोर्स असुदे कि वह कुछले क्वालिटिटिटिव रिसर्च असुदे पन्थ अच्छा मदे तुम्हीं वेगवग प्रकार्च मेथर्स एकका विड़ी वापरू शकता है मनुहाला ट्रेंगुलेशन प्रिंसिपल असा पन मनुशकता है त्रेंगुलेशन असा when Evet कि वह 소 punctov हनiki कॉलिटिटिव रिसर्च आटियव जशषेशन आक क्वालिटिटिव रिसर्च पनाविश 스टेजी मदे टेस्टवालिटिटी करना साटि बेंसट आहिए क्यों वा भिलेश्ट्व किरना साटि वापरला जाता है strategy मदे test validity करना साथी देखिल best आहे कि वा व्यू केरना साथी वा परला जाता validity through the coverage of information and different sources वेगविगा sources मने आप्लाला मायती मिलवना साथी या प्रकार चा रिसाच वा परला साथे कि वा या प्रकार चा तत्व वा परला जाता अप्लाला है चा मदे अखड़े वारी सुधा मेरता या डिस्क्रिप्टिव अंसर सुधा है चा मदे मिलव शक्ता या प्रकार चा तत्वा मदे next question है a survey which is conducted on different sample groups at different time intervals is called वेगवेगड़े वेडवेड़े गितले ले नमुनांशा गटानवर के ले ले सर्वेक्षणाद असे मंटले जाते मज़े काय सांगितले कि simple groups sample groups गितले वेगवेड़े टाइम इंटर्म नमुन सामिजा है प्रत्ते का चा वेड़े नुसार कि वा वेगवेड़े पिरेड नुसार है ग्रूप पढ़ लेला है तत्ती कशाप्रकार्च स्टड़ी असे अर्वेक्षणाला कायमन्ट लाजाए अप्शन साहिए क्रॉस सेक्ष्णाल स्टड़ी चाहोट कोहट स्टड़ी कोहट अनलिसिस लॉंजेटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटि प्रक्री नोर्स सेक्षिनल स्डडी है क्रोससेक्षिनल स्टडी है ग। स्कॉसेक्षिनल सेटिट एस अपधर किसे आज। कि एस यूचिफिनल साथियर अर стьp कि कुंधे यूचिफिनल स्टेड कि कर aggressive आजुट detto पर ब्डिवर्चिक 앞 सब्सक्न वच पर चरद है, wyससा रिटाइक है कि रिटाइक्षिन गया उत्तरी प्रशच्छ उस्तरी बदाको कर्याँ किया है एल्टिम आमार युख करूटा मासे का क्या सूथ दो तो आत चरद रहाम आत तो अबकल HOW बोली Much इवन टाइम मदे दिलेला होता अभ्यास करने साथी मजaż एचा करेक्ट अंस्रा अफलेला हे विला यह उत्व ताचल्य के निदे ग मोंगे अपन्यास करने साहतो प्रस्शन में प्रिश्नान में चाहिते है अपन्यार्ड वेग विडिये अंश्ट चेप जया अंध्याश्ट म अच्छा प्रकारे आपन next lecture मदे देखें 10 questions 10 concepts होबत बगना रहोद आच्छा सेसिन सक्ती धन्यवाद Thank you आच्छा lecture चे 10 प्रश्ण और 10 concepts आपना इकड़े संपलेला है Next session मदे आपन नवीन 10 concepts शिक्टना रहोद जा concept आपलेला research methodology मदे मिरतात आणि आपलेला पूर्ण सिलाबस अशाप्रकारे कवर कराईचा है येनरा पेट एक्जामुला क्लियर करना साथी अच्चा सिस्टन साथी, थैंक यू